Conjunction में ये बात क्लियरली मैंने सिखा रखी है कि जहां भी सेल्डम के साथ इफ आएगा हमने एवर लगाना होता है। अगर सेल्डम के साथ और आएगा तो हमें उसका पेयर नेवर करना है। अगर लिटिल के साथ इफ आ रहा है तो हम ऑप्शन से एनीथिंग चुनेंगे, और लिटिल के साथ और आ रहा है तो हम ऑप्शन से नथिंग चुनेंगे। अब हमारा एग्जामिनर एरर कैसे बनाएगा? वो लिटिल if लिखेगा लेकिन उसके आगे नथिंग लिख देगा, और बच्चे को कहना है लिटिल if का पेयर तो एनीथिंग होता है। वो सेल्डम और लिखेगा और उसके आगे एवर लिख देगा, बच्चे को कहना है सेल्डम और और का पेयर तो नेवर होता है। बस इस तरीके से एरर बनेगा। जैसे कि पहला क्वेश्चन आपको अगर मैं दिखाऊं, आपके बुक में ये है फर्स्ट क्वेश्चन, पढ़ के देखो एक बार। She seldom if क्या लिख दिया आगे? नेवर। होना क्या चाहिए? बस इतना सा ही काम है। सेकंड पढ़ के देखो क्या है, we seldom और एवर लिख दिया, होना क्या चाहिए? नेवर। अगले में क्या कह रहा है? सेल्डम if never लिख रहा है, होना क्या चाहिए? एवर। अगले में कह रहा है लिटल और एनीथिंग, होना क्या चाहिए? लिटल और। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा?